जब भारत G20 जैसे सफल आयोजर करता है, तब दुनिया एक स्वर से बोल उड़ती है, अरे भारत तो बदल रहा है। जब भारत स्रिफ दस वर्सों में अपने एरपोर्ट के संख्या को बढ़ा कर दो गुना कर देता है, तो दुनिया कहती है वाकई भारत बदल रहा है। जब भारत सर्फ दस सान में चालीस हजार किलोमेटर से ज़्यादा, यहां कड़ा याद रखना है, चालीस हजार किलोमेटर से ज़्यादा रेल लाइन का इलेक्ट्रिफिकेशन कर देता है। तो दुनिया को भी भारत के पावर का एहसास होता है, उनको लगता है देश भदल रहा है। आजब भारत डिजिटल पेमेंट्स के नए रिकॉर्ड बना रहा है। आजब भारत एल बन पॉइंट से सूरज की परिक्रमा पूरी करता है। आजब भारत दुनिया का सबसे उंचा रेलवे ब्रिज बनाता है। आजब दुनिया की सबसे उंची स्टेच्चू बनाता है। तो दुनिया कहती हैं वाकई भारत बदल रहा है। और भारत कैसे बदल रहा है। कैसे बदल रहा है। भारत बदल रहा है क्योंकि भारत अपने 140 करोड नागरिकों के सामर्थ पर भरोसा करता है। भारत बदल रहा है। क्योंकि 140 करोड भारतिय अब भारत को विक्सित देश बनाने का सपना संकल्प लेकर के पूरा करना चाहते हैं। हिंदुस्तान पूरा महनत कर रहा है हर किसान कर रहा है हर नवजवान कर रहा है हर गरीब कर रहा है। आज दुनिया के अलग हिस्सों में जो मेरे भारतिय भाईवान रहते हैं। आप सभी भारतिय अपनी मात्र भूमी की उपलब्दियों पर सीना तान करके सरूंचा करकर करके गर्व करते हैं। आप गर्व से बताते हैं कि आपका भारत आज किन भुलंदियों को छू रहा है। अपने विदेशी दोस्तों के सामने भारत का जिक्र आते ही आप देश की उपलब्दियों की पूरी लिष्ट रख देते हैं। और वो सुनते ही रह जाते हैं। मैं जर आप से पूछता हूं। क्या बताईए। मैं चो कह रहा हूं सच है कि नहीं है। आप ऐसा करते हैं कि नहीं करते हैं। आपको गर्व होता है कि नहीं होता है। दुनिया का आपकी तरफ देखने का नजरिया भी बदला है कि नहीं बदला है यह 140 करोड देशवासियों ने करके दिखाया है आज 140 करोड भारतिय दसकों से चली आ रही समस्याओं को सुल्जाने में विश्वास करता है कारपेट के नीचे दबा करके गुजारा करना अब देश को गुवारा नहीं है दोस्तों आज 140 करोड भारतिय हर ख्षेत्र में सबसे आगे निकलने की तैयारी में जूटे रहते हैं आपने भी देखा है हम अपनी अर्थववस्ता को सिर्फ कोविड संकर से बहार निकाल करके नहीं लाए बलकि भारत ने अपनी अर्थववस्ता को दुनिया की सबसे मजबूत एकोनोमी में से एक बना दिया हम अपने इंफ्रास्रक्चर की कम्या दूर तो कर रही रहे हैं बलकि हम ग्लोबल स्टांडर के माल्स्टोन क्रियेट कर रहे हैं हम सिर्फ अपनी स्वास्त सिवाएं सुधार रहे ऐसा नहीं है बलकि देश के हर गरीब को मुक्त इलाज की सुविधा भी दे रहे हैं और दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ एश्यॉरंस स्कीम चलाते हैं हाई शुमार भारत यह दुनिया की सबसे बड़ी स्कीम है यह सब कैसे हो रहा है दोस्तों इसे कौन कर रहा है मैं फिर कहता हूं एक सो चालीस करोर देश वासी हैं वो सपने भी देखते हैं संकल्पी भी करते हैं और सिध्धी के लिए जी जान से जुटे रहते हैं यह हमारे नागरिकों की महनत लगन और निष्ठा से संभव हो रहा है साथियों भारत में बडलाव सिर्फ सिस्टिम और इंफ्रास्ट्रक्चर का ही नहीं है यह बडलाव देश के हर नागरिक के हर नवजवान के आत्म विश्वास में भी दिख रहा है और आप जानते हैं सफलता की जो पहली सिड़ी होती है ना वो खुद का आत्म विश्वास होता है 2014 के पहले हम निराशा की गर्त में डूप चुके थे हताशान निराशा ने हमको जकड लिया था आज देश आत्म विश्वास से भरा हुआ है एक ही बिमारी के दो पेशंट अस्पताल में हो उतने ही सामर्थमान डॉक्टर हो लेकिन एक निराशा में डुबा हुआ पेशंट हो दूसरा आत्म विश्वास से भरा हुआ पेशंट हो तो आपने देखा होगा आत्म विश्वास से भरा हुआ पेशंट कुछी हफ्तों में ठीक होकर गैस्पताल से बाहर आता है निराशा में डूबा हुआ पेशन को किसी और को उठा के लेकर जाना पड़ता है आदेश आत्म विश्वास से भरा हुआ है और ये हिंदुस्तान की सबसे बड़ी पूजी है आपने भी हाल में टी ट्वेंटी वर्लकप में और मुझे पक्का विश्वास यहां भी आपने उस विक्टरी को सेलिब्रेट किया ही होगा किया था और नहीं किया था गर्व हो रहा था और नहीं हो रहा था वर्लकप को जीतने की असली स्टोरी जीत की यात्रा भी है आज का युवा और आज का युवा भारत आखरी बॉल और आखरी पल तक हार नहीं मानता है और विजये उनी के चरण चुमती हैं जो हार मानने को तयार नहीं होते यह भावना सिर्फ क्रिकेट तक से भी नहीं है बलकि दूसरे खेलों में भी दिख रही हैं बीते सालों में हम इंटरनेशनल टूर्नमेंट में हमारे अथलेट्स ने इतियासित प्रदर्शन किये हैं इस बार पैरिस ओलिम्पिक में भी भारत की तरप से एक शांदार टीम भीजी जा रही है आप देखेगा पूरी टीम सारे अथलेट्स कैसे अपना दम दिखाएंगे भारत की युवाश्शक्ति का यही आत्मविश्वास भारत की असली पूंजी है और यही युवाश्शक्ति भारत को 21 सदी की नई उजाईयों पर पहुंचाने का सबसे बड़ा सामर्थ दिखाती है साथ्यों आपने चुनाव का महल भी देखा होगा टीवी पर देखते होंगे चुनाव कैसा चल रहा है कौन क्या कह रहा है कौन क्या कर रहा है साथ्यों चुनाव के दौरान में कहता था कि बीते दस सालों में भारत ने जो विकास किया वो तो सिर्फ एक ट्रेलर है आने वाले दस साल और भी फास ग्रोथ के होने वाले सेमी कंड़क्टर से एलेक्ट्रोनिक मेनिफेक्टरिंग तक ग्रीन हाइड्रोजन से एलेक्ट्रिक वेहिकल तक और वर्ल्क्राज इंफ्रस्ट्रक्टर भारत की नई गती दुनिया के विकास का और मैं बहुत जिम्मेवारी से कह रहा हूँ दुनिया के विकास का अध्याए लिखेगी आज ग्लोबल एकोनामी की ग्रोथ में 15 परसेंट भारत पंट्रिबूट कर रही है आने वाले समय में इसका और ज्यादा विस्तार होना तय है ग्लोबल पावर्टी से लेकर क्लाइमेट चेंज तक हार चैलेंज को चैलेंज करने में भारत सबसे आगे रहेगा और मेरे तो डीने में है चुनोती को चुनोती देना साथ यंब को सिया य्ली है को बस यही प्यार जो है ने दोस्तों जब देश वास्व के साथ दुरी का अवकासी नहो जो सोच लीडर के मन में चलती है वही सोच जब जन मन में होती है ने तो अपार उर्जा जनरेट हो जाती है दोस्तों और यही मैं देख रहा हूँ यहाँ पर साथियों मुझे खुशी है कि ग्लोबल प्रॉस्परिटी को नई उर्जा देने के लिए भारत और रूस कंदे से कंधा मिला कर चल रहे हैं यहां मुझूद आप सभी लोग भारत और रूस के संबंधों को और नई उंचाई दे रहे हैं। आपने अपनी महनत से अपनी इमानदारी से रूस के समाज में अपना योगदान दिया है। साथियों में दसकों से भारत और रूस के बीच जो अनोखा रिष्टा है उसका कायल रहा हूँ। रूस सब्द सुनते ही हर भारतिये के मन में पहला शब्द आता है भारत के सुख दुख का साथी। भारत का भरोसे मन दोस्त हमारे रश्यन फ्रेंड्स इसे दुरुजवा कहते हैं। और हम हिंदी में इसे दोस्ती कहते हैं। रूस में सर्दी के मौसम में टेंप्रेचर कितना ही माइनस में नीचे क्योंने चला जाए। भारत रूस की दोस्ती हमेशा प्लस में रही है गर्म जोशी वरिले की। यह रिस्ता फिर भी यह गीत बले ही पुराना हो गया हो। लेकिन सेंटिमेंट्स एवर ग्रीन है। पुराने समय में श्रीमान राजकपूर श्रीमान मिथुन्दा ऐसे कलाकारों ने भारत और रूस की संस्कूति की दोस्ती को मजबूत किया। बारत रूस के हमारे रिस्तों को हमारे सिनेमा ने आगे बढ़ाया। और आज आप सभी भारत रूस के रिस्तों को नई उंचाई दे रहे हैं। हमारे रिस्तों की दर्ता अनेक बार परखी गई है। और हर बार हमारी दोस्ती बहुत मजबूत होकर के उभरी है। साथियों, भारत रूस की इसी दोस्ती के लिए मैं विशेश रुप से मेरे प्रियम मित्रा प्रसिडेंट पुटीन की लेडर स्विक्री की स्तरहना करूंगा। उन्होंने दसक, दो दसक से ज़्यादा समय तक इस प्रसिप को मजबूती देने के लिए शांदार काम किया है। बीटे दस सालों में मैं चठी बार रश्या आया हूँ, और इन सालों में हम एक दूसरे से सत्रा बार मिले हैं। ये सारी मिटिंग ट्रस्ट और रिस्पेक्ट को बढ़ाने वाली रही है। जब हमारे स्टूडेंट्स संगर्स के बीट फसे थे, तो प्रसिदेंट पुटीन ने हुए वापस भारत पहुंचाने में हमारी मदद की थे। मैं रूस के लोगों का, मेरे मित्र प्रसिदेंट पुटीन का, इसके लिए भी फिर से आभार व्यक्त करता हूं। आज बडी संक्या में हमारे नवहाजवान, रॉस्ट पुटीन में रॉस्प्राइट।